एवं धर्म प्रेमी सज्जनों भगवान की जब प्रपा होती है तो कभी धर्म की सच्चाई को जानने का आउसर मिलता है मुसल्मानों के बीच में लगातार कई वर्सों से हम जा रहे हैं और भारत वर्स में एक नई प्रथा का प्रारम भकिया मैंने की जब जगत गुरू संकरा चार्ज भी मुसल्मानों के बीच में जाकर के उनके प्रेम को समझ सके और इसलाम की सच्चाई को जान करके इसलाम को सारी दुनिया में एक इंसानियत का सबसे बड़ा पाच सिखाने वाला धर्म मानने के लिए लोगों को समझावे जब लोग इसलाम को बेदर्ब मुसल्मान को बेदर्ब तलवार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं तो अगर शायद धर्पी में कोई दुखी होता होगा तो सबसे जादा दुख मुझको होता है ये न सच्चाई है और न कभी ये सच्चाई हो सकती है जिस इसलाम ने पहला कलमा ही कुरान सरीफ का बताता है कि नहीं है अबादत के काबिल सिवाए परमात्मा के और कोई ला इल्लाह इल्लाह मुहम्म्मद रसूललाह भलाया बताईए बेदों का रस बेदों का रस निचोड करके मुहम्मद साहब ने परमात्मा की इबादत करके परमात्मा के पैगाम को एक ही कलमे में दे दिया इस से बड़ा ग्रंथ दुनिया में और क्या हो सकता है अगर कुरान के पहले कलमे को ही पढ़कर के हिंदू अपने धर्म का पालन करना चाहे तो उससे बड़ा धर्मात्मा शायद कोई नहीं होगा कुरान को हमने गहराईयों में जाकर के तो नहीं अन्वो किया लेकिन कुरान के मानने वालों के हिर्दे की गहराईयों में जाके देखा कि अगर इसलाम को पूरी दुनिया अगर सुरीकार कर ले तो इसमें कोई भुराई नहीं है इसलाम परमात्मा के दौरा बताया गया सिध्धान तहे इस्लाम किसी बेक्टी का अपना नियम नहीं है अपना सिधान पर नहीं है कुछ लोग भेद भाव पैदा करने के लिए इस धर्थी पर मुसल्मानों को बेदर्थ कह देते हैं इस्लाम को बुरा कह देते हैं मैं कहता हूँ उनसे बुरा इस दुग्या में कोई नहीं है वो सैतान के बच्चे हैं खुदा के बच्चे नहीं है क्योंकि जहां तक मेरी अपनी पहुँच है हमने बेदों को पढ़ा पुरान को पढ़ा सास्तरों को हिंदू धर्मकरंतों को पढ़ा उसके बाद में मुसल्मानों के बीच में जाना शूरू किया हमने मुसल्मानों से हाथ मिलाया तो हमारा बिरोथ किया गया यह अंदा खाने वालों से हाथ मिलाते हैं संक्रा चार्ज कैसे हैं अरे हमने कहा कि तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा है वो पांच बार इबादत कर लेते हैं खुदा की तुम घास खाते हो और एक बार भी इज़ बात नहीं करते हो तो तुम से बड़ा अधर्मी दुनिया में कौन है तुम अपने अधर्म को देखो किसी के पवित्रता के सिध्धानतों का बिरोध करना पहला अधर्म है आप क्या खाते हैं? कैसे रहते हैं? अगर हमें आप दुखी नहीं करते हैं तो आप से बड़ा इनसान दुनिया में कोई नहीं है हम घास खाएं और आपके दिल को चोट पहुँचा हुएं तो हमसे बड़ा अधर्मी कोई नहीं है दुनिया में कहने का ताथ पर इस सर्फ एक है कि मैंने ये अन्भो किया है कि ये एक बात जो मैंने देखा है आप लोगों से जो प्रेम मुझे मिलता है लोग पूछते हैं कि आप मसल्मानों में क्यों जाते हो? आप तो संकराचार जो हमने का कि भाई मुसल्मानों से पूछो कि हमसे इतना प्रेम क्यों करते हैं वो हमसे जो प्रेम करेगा हम तो जाएंगे का फिर क्या हम प्रेम नहीं करते क्या हमने का कि हम तो तुमारी बीच में पैदा हुए और तुम मुसल्मानों से प्रेम नहीं करते, इसलिए हम तुम से प्रेम नहीं करते मैं आप लोगों के बीच में आकर के एक बात बताता हूँ कुछ समय से हिंदू धर्म के नाम पर कुछ स्थाएं हिंदू मुसल्मानों में भेद पैदा करने के लिए कुछ ऐसा कार्ज किया जिसके उजे से आम हिंदू सिदा सादा हिंदू विचारा जाने ही नहीं पाता है इसलाम क्या है और सनातन धर्म क्या है सनातन धर्म और इसलाम में कोई भेद नहीं है और हिंदू धर्म तो कोई धर्म ही नहीं है सनातन धर्म धर्म है बुरी बात नहीं है इसलाम और सनातन में कोई भेद नहीं है क्योंकि परमात्मा एक है परमात्मा सब का है ये संदेश रिश्यो मुन्यों ने दिया और यही संदेश परमात्मा का भेजा हुआ संदेश सयम हमारे मुहम्मद सहाब ने इस पैगाम को दिया तो हम बेद भाव क्यों करें यहां पर भारत का मुसलमान एक बात बिलकुल मैं असपस्ट बता रहा हूं आप से अगर भारत का मुसलमान सो गया तो भारत सो जाएगा इसलिए भारत को जगाना है तो मुसलमानों को जागते रहना पड़ेगा भारत जाग जाएगा पूरी दुनिया जाग जाएगी ये भी मैं जानता हूँ कि भारत के सच्चे हिंदूओं को सच्चे सनातन धरमी हैं उनको मसल्मानों से प्रेम चाहिए उनको मसल्मानों से भेड़ नहीं चाहिए प्रेजी की भी मिल गई है सारी दुनिया में अगर इस गरंथ को पहुंचाया जाए और पहुंचाना चाहिए मैं तो मुसल्मानों से एक जरूर बात कहूंगा कि आप लोग एक चीज का ध्यान दे आप के पडोस में जिस भी भाषा को जानने वाला ब्यक्ति रहता हो जिस भी भाषा को कोशिश कीजिए किया आप इस कुरान जैसे पवित गरंथ को उसको उसकी भाषा में पहुंचाये और नई समय सारी दुनिया में एक कुरान पहुंचेगा तो सारी दुनिया में सारी दुनिया में शांती होगी सारी दुनिया में अमन होगा और सारी दुनिया में ऐसे ही इतने प्रीमियों के बीच में संक्राचाज को पहुँचने में और बोलने में कोई दिक्कत नहीं होगी, शंकोच नहीं होगा, आप लोग भी निडर हो जाईए, आप लोग भी संकोच छोड़िये, हम जानते हैं कभी-कभी शंकोच में, कभी-कभी इस देश के कुछ जो फिरका परस्त लोग हैं, उनकी उल्टी सीधी औजनाओं में, हम लोग एक दूसरे से मिलने ही पाते हम हाथ पसारे हुए, आपके सामने खड़े हैं, आए हैं, हम आपको गले से लगा रहे हैं, लगाते हैं, दिल भी मिलाएंगे, गला भी मिलाएंगे, जरुरत पड़ गई तो आप लोगों के लिए दिल कटाने की और सिर कटाने के जुद पड़ जाए, तो इसलाम की रक्षा के लिए संकराचार आपका साथ देगा, क्योंकि संकराचार जानते हैं, इसलाम धोका नहीं है, संकराचार जानते हैं, इसलाम बर्बादी का रास्ता नहीं है, संकराचार को पता है, कि जो बेद म लिखा है वही कुरान में लिखा है इसलिए हमारा धर्म नहीं छूटेगा हमारा धर्म और आगे बढ़ेगा अगर हम मुसल्मानों को अपना सगा मानते हैं तो मुसल्मान परमात्मा का बनाया है आदमी का नहीं हिंदू जो अपने उकहते हैं वो भी जान लें कि वो परमात्मा के बनाये हैं तो मुसल्मानों से भेदभाव करना बंद कर दें और हमारी तरह सबसे प्रेम करें राक्तर लकनाई साथ देखिए मैं अपरचित था जानता नहीं था और मैं बड़ा प्रशन हूँ कि वो समय निकाले और यहां आए उनको तो मैं धन्वाद क्या दूँ मैं तो यह चाहूंगा कि परमात्मा उनको शक्त दे कि हम लोगों को सब को ऐसे ही सुन्दर दिब बड़ अब जोतोगी सदा जीवन में उनका साथ देते रहेंगे इनी शब्दों के साथ जीवन में अब जब भी आत करेंगे जब तक मेरा शरीर है हम आपकी सवाओं में आते रहेंगे ओम शानती ही शानती ही शानती